हेलो गाइज, आपके अपने चैनल Share Market Stalker में आपका स्वागत है। सो गाइज, आप Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिलेगा। वहां पर क्लिक करके चैनल को ज्वाइन करके जो भी आपकी क्वेरी है वो डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हैं। सो गाइज, इस वीडियो में बात करेंगे Rattan India Power लिमिटेड। आज की कंडीशन की बात करें तो अपर सर्किट पे लॉक हो चुका है। एंड गाइज, अगर बात करें पूरे डिस्कशन की, एग्जैक्टली क्या करना चाहिए, इसमें क्या लेटेस्ट न्यूज है, पूरा डिस्कशन इस वीडियो के थ्रू करेंगे। सो गाइस, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, अदरवाइज एक लेटेस्ट अपडेटेड न्यूज मिस कर जाएंगे। तो आज के हाई की बात करें सात रुपये पैंतालीस पैसे पर टोटली लॉक हो चुका है। इवन आफ्टर मार्केट की कंडीशन जो कि दोबारा से वहीं पर ही आ चुकी है, काफ़ी डाउन आ चुकी है, 700-800 पॉइंट तक प्लस में जा चुकी थी। उसके बाद अभी जो मार्केट है वो करीब करीब 100 पॉइंट के आसपास ही प्लस में है। एंड अगर बात करें इसके अलावा जो कि, अ, अभी एट प्रेजेंट जो लो की बात करें इसके आज की, तो सात रुपये पाँच पैसे तक ये नीचे गया था। बावन वीक हाई की बात करें नौ रुपये सत्तर पैसे इसका बावन वीक हाई है। लो की बात करें दो रुपये चालीस पैसे इसका बावन वीक लो है। मैक्सिमम की बात करें तो मैक्सिमम जो कि जब इसकी लिस्टिंग हुई थी तब करीब करीब चालीस रुपए के आसपास ये मार्केट में लिस्ट हुआ था और अभी काफ़ी नीचे है। अगर इस प्राइस से देखें तो काफ़ी नीचे अभी जो कि मौजूद है, करीब करीब 81% के आसपास, जो कि 32 पॉइंट के आसपास नीचे है अभी भी share price. And apart from that अगर बात करें इसके एनालिसिस की तो काफ़ी सारी चीज़ें बेटर नजर आ रही है। आज की वॉल्यूम ट्रेड की बात करें तो 80 लाख क्वांटिटी के आसपास वॉल्यूम ट्रेड ऑलरेडी हो चुका है एनएससी पे। बीएसई की बात करें तो यहाँ पर साढ़े तिरपन लाख क्वांटिटी के आसपास वॉल्यूम ट्रेड हो चुका है। इट मीन्स कि इन्वेस्टर्स का ध्यान यहाँ पर काफ़ी अच्छा खासा बना हुआ है, एक बेहतरीन सिचुएशन में जो कि Rattan India Power नजर आ रहा है। एंड अगर बात करें स्वॉट एनालिसिस की तो 4 स्ट्रेंथ है, 6 वीकनेस है, 3 अपॉर्चुनिटीज हैं, एक थ्रेट नजर आ रहा है। फेस वैल्यू की बात करें तो दस रुपए इसकी फेस वैल्यू मार्केट में मौजूद है। मार्केट कैप की बात करें तो 4016 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। एवरेज वॉल्यूम की बात करें तो लास्ट 20 दिन में करीब करीब 1 करोड़ 10 लाख क्वांटिटी के आसपास वॉल्यूम ट्रेड हुआ है लास्ट 20 दिन में। एंड अभी की बात करें तो ऑफकोर्स गाइज आज भी जबरदस्त बाइंग हुई है, नो डाउट की थोड़ी डंपिंग भी हुई है, क्योंकि अभी अगर बात करें तो करीब करीब 20 लाख क्वांटिटी के आसपास वॉल्यूम था अपर सर्किट पे जो कि बाय करने के लिए, और अभी 5-6 लाख क्वांटिटी बचा हुआ है, क्योंकि मार्केट है वो 700 पॉइंट से 700 पॉइंट प्लस में था एंड 700 पॉइंट से जो कि 100, 150, 200 पॉइंट के आसपास आ चुकी है। एंड अगर बात करें इसके सेंटिमेंट की तो मैं तो ये कहूंगा गाइस कि इस लेवल पर भी आप बाय कर सकते हैं। जब इसकी वैल्यू 4 रुपए के आसपास हुआ करती थी तब भी मैंने काफी टाइम आपको बोला था कि इसमें एंट्री ले लेनी चाहिए। वहां से लेके और अभी तक करीब करीब 2 गुना प्राइस हो चुका है Rattan India Power का। And apart from that sentiment को देखें तो 78% बाय का, 6% सेल एंड 16% होल्ड करने का सेंटीमेंट इसमें नजर आ रहा है। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट अगर बात करें यहाँ पर जो कि इसके रिजल्ट की, तो एक बेहतरीन रिजल्ट जो कि दिसंबर क्वार्टर का ऑलरेडी आ चुका है, एक मेंटेन्ड रेवेन्यू जो कि 800 करोड़ के आसपास जो कि मेंटेन्ड रेवेन्यू है। यहाँ पर देखिए आठ सौ बासठ करोड़, आठ सौ चौहत्तर करोड़, सात सौ सत्तावन करोड़, 804 करोड़ का रेवेन्यू इसने शो किया है दिसंबर 2021 में। नेट प्रॉफिट की बात करें तो गाइज ऑफ कोर्स यहाँ पर लॉस कम हुआ है, क्वार्टर ऑन क्वार्टर 386 करोड़ का ही लॉस बचा है, 824 करोड़ से चार करोड़ एंड उसके बाद 386 करोड़ का लॉस अभी बचा हुआ है। ईपीएस की बात करें तो यहाँ पर भी सिचुएशन सेम है, बट सबसे बड़ी चीज क्या है, नासिक प्लांट इसका बंद पड़ा हुआ है, वहाँ से कुछ अपडेट आती है, रीस्टार्ट होता है, तो एक बेहतरीन सिचुएशन में आना ऑफ कोर्स एक काफी एक्सपेक्टेशन है कि जब नासिक प्लांट इसका ऑन होगा, वहाँ पर प्रोसेस स्टार्ट होगा, काम स्टार्ट होगा, उसके बाद एक बेहतरीन कंडीशन में ऑफ कोर्स रेवेन्यू तो इंक्रीज होगा ही, साथ में एक्सपेक्टेशन ये है कि इसका जो लॉस है वो भी काफी कम होगा। एंड अगर बात करें इसकी, इसमें होल्डिंग की, तो यहाँ पर जो कि होल्डिंग को इंक्रीज किया गया है दिसंबर 2020 से मार्च 2021 में होल्डिंग को इंक्रीज किया गया है। It means कि प्रमोटर का जो मेन जो मकसद है ये वही है कि इसमें होल्डिंग को बनाया जाए अच्छे से, उसके बाद इसके प्राइस को ऊपर लेके जाया जाए, क्योंकि होल्डिंग ऑलरेडी प्रमोटर इंक्रीज कर चुका है। तो गाइस इंक्रीज इसीलिए किया है प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग को ताकि शेयर प्राइस को ऊपर लेके जा सके, और वही सिचुएशन उसी कंडीशन में अभी जो कि एक्सपेक्टेशन यही है कि कंडीशन वही होने वाली है जो हम सोच रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर होल्डिंग को इंक्रीज करना it means कि एक्सपेक्टेशन यही लगा सकते हैं कि ये प्राइस काफ़ी ऊपर जाएगा। अगर बात करें रतन इंडिया एंटरप्राइज की, तो उसकी सिचुएशन जो कि बिल्कुल सेम थी, चार रुपए से करीब करीब सत्तर अस्सी रुपए के आसपास तक ऊपर गया था, एंड अभी जो कि पचास साठ रुपए के आसपास जो कि मार्केट में फ्लक्चुएट हो रहा है, एंड यहीं पर ही यहाँ पर भी ऐसी ही सिचुएशन आने वाली है। एंड एफ I I की बात करें तो यहाँ पर होल्डिंग को डिक्रीज किया गया है पॉइंट जीरो नाइन परसेंट के साथ। एंड डी I I की बात करें, डीआईआई की होल्डिंग इंक्रीज हुई है ऑफ कोर्स गाइज, यहाँ पर एक अच्छा जंप देखने को मिला है। एंड अगर बात करें पब्लिक की, पब्लिक होल्डिंग में यहाँ पर अगर देखें तो डाउनफॉल देखने को मिला है। तो गाइज ऑफ कोर्स एक अच्छी न्यूज़ यहाँ पर जो कि देख सकते हैं कि होल्डिंग जो पब्लिक होल्डिंग जो कि यही तो चाहिए था कि शेयर प्राइस को ऊपर लेके जाने के लिए, क्योंकि पब्लिक होल्डिंग हम जैसे लोगों की होल्डिंग जितनी कम होगी शेयर प्राइस के चांस काफ़ी ज़्यादा होते हैं ऊपर जाने के। एंड अपार्ट फ्रॉम that अगर बात करें अदर्स की, तो अदर्स की एंट्री दोबारा से आ चुकी है दिसंबर क्वार्टर में। It means कि यहाँ पर बड़े इन्वेस्टर्स का इंटरेस्ट काफ़ी अच्छा खासा बना हुआ है। एंड फॉरेन इन्वेस्टर्स की बात करें तो होल्डिंग को डिक्रीज किया गया है। एंड अब बात करते हैं इसके शेयर की, तो गाइस यहाँ पर अगर बात करें टोटल शेयर की, जो कि ऑफकोर्स टोटल शेयर यहाँ पर जो पाँच सौ करोड़ के आसपास वॉल्यूम मार्केट में ट्रेड हो रहा है, जिसमें से दो सौ सैंतीस करोड़ के आसपास जो है वो प्रमोटर एंड प्रमोटर ग्रुप के पास है। रिमेन, रिमेनिंग जो है 300 करोड़ के आसपास उसमें जो कि पब्लिक है, पब्लिक जिसमें इंक्लूड है D I I, F I I, other सब कुछ इसमें इंक्लूड है। तो गाइज दस रुपये फेस वैल्यू है। एक्सपेक्टेशन यही है कि आने, आने वाले कुछ टाइम में ही ये डबल डिजिट को क्रॉस करेगा, क्योंकि जो हर्डल है मेन वो ये है कि नौ रुपये कुछ जो इसका जो बावन खाई है यहाँ से मुड़ना स्टार्ट हुआ था। तो गाइज ये हर्डल ख़त्म हो गया तो काफ़ी चांसेस हैं शेयर प्राइस के ऊपर जाने के। एंड एक्सपेक्टेशन यही है कि आने वाले कुछ टाइम में नासिक प्लांट से रिलेटेड भी कोई बड़ी न्यूज़ आ सकती है। एक न्यूज़ मैंने आपको बताया, जो न्यूज़ बताई, जो न्यूज़ बताई थी मैंने, ऑफ कोर्स गाइज काफ़ी बड़ी न्यूज़ थी। वो न्यूज़ क्या है तो गाइज वो भी देख लेते हैं। तो यहाँ पर एक न्यूज़ ये थी, Rattan India Power expect to become debt free in two years. So guys यहाँ पर ऐसी एक्सपेक्टेशन है तो गाइज आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि शेयर प्राइस कहाँ से कहाँ पर जाने वाला है। ये ऐसे कमेंट आ रहे हैं तो गाइज ऑफ कोर्स काफ़ी बड़ी अच्छी खासी सिचुएशन में होने वाला है। The company is working on debt resolution with lenders to its thirteen fifty M W power project at Nashik in Maharashtra. Its chairman Rajeev Ratna told ET. So guys यहाँ पर काफ़ी बड़ा स्टेटमेंट जो कि मिस्टर राजीव रत्ना से आया है। एंड गाइज ऐसे स्टेटमेंट आ रहे हैं, इट मीन्स कि बड़ा तो ऑफ कोर्स यहाँ पर Rattan India Power में हो रहा है। सो गाइज अभी तक मेरे हिसाब से यहाँ पर एग्जिट करना एक परसेंट भी नहीं बनता है। एंड अपार्ट फ्रॉम that अगर बात करें, एक और न्यूज़ है जो कि Rattan India Power in talks with lenders to recast Nashik plant rupees seven thousand crore debt. So guys यहाँ पर काफी सारी न्यूज जो कि Rattan India Power को लेके आ रही है। एंड गाइज ऑफ कोर्स एक बेहतरीन सिचुएशन में है, एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी आप मिस कर रहे हैं, चार रुपए पर भी आप मिस कर चुके हैं और अभी भी मिस कर रहे हैं। सो गाइज इमीडिएटली इसमें एंट्री ले लेनी चाहिए और एक बेहतरीन प्रॉफिट आप कमा सकते हैं Rattan India Power से। सो गाइज ऑफ कोर्स एक अच्छा खासा प्रॉफिट, एक अच्छा खासा Target सेट करके इसमें चल सकते हैं। So guys thanks lot for watching videos, please take care, please like comment share and subscribe. Thank you, take care.